रामसर के सहयोग से Indian AIRFORCE, Indian Coastguard, Navy tradesman, army clerk के लिए स्पेशल टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई है परीक्षा एप्लीकेशन पर, और इस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसमें जस्ट आपको एक सौ पचास रुपये का ये टेस्ट सीरीज मिल जाएगा। पचास परसेंटेज ऑफ प्राप्त करने के लिए दिया हुआ ये जो Coupon code है SUPERFA50 अप्लाई करेंगे तो आपको डेढ़ सौ रुपये में ये मिल जाएगा। और ये पूरी टेस्ट सीरीज जो तैयार की गई है वो स्पेशल मैंने खुद पेपर्स को बनाया है, इसलिए ये आपके लिए ज़रूरी है। आप चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत अच्छे क्वेश्चंस को मैंने इसमें लिया है और कोई भी क्वेश्चन आपको स्किप नहीं करना है, ठीक है। आप जो पढ़ रहे हैं बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, आपका एग्जाम बहुत जल्द आने वाला है, इसलिए आप अपने रिवीजन को जो है थोड़ा रफ्तार दीजिएगा। सारे क्वेश्चंस हैं और मुझे बताना लास्ट में कि आपका कितना स्कोर किया आपने, कितने गलत कितने सही हुए थे, बस ये आपको बताना है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें क्योंकि यार आपके लिए बहुत मेहनत से इस वीडियो को जो है वो बनाया जाता है, पेपर सेट किया जाता है। अब देखिएगा सबसे पहला क्वेश्चन है, अब हम एंड करके ही कुछ बातचीत करेंगे। लिखा हुआ है पहले कि I doubt that he is acceptable to all. इस तरह का अगर कहीं पर भी कोई सेंटेंस लिखा हुआ आपको नजर आ रहा है तो आपको ये समझना है कि इसमें कोई एरर है क्या। जी बिल्कुल एरर है। देखिएगा मैं मुद्दे की बात करता हूँ। कभी भी जब स्टार्टिंग में आई डाउट इस तरह से कोई चीज़ अगर आपको लिखा है, मतलब कोई डाउटफुल, सपोज करो कोई क्वेश्चन दिया गया है और जो उसका पहला वाला सेंटेंस है दैट से पहले वाला, यदि वो डाउटफुल है, ठीक है, तो ऐसे में याद रखना जो दूसरे वाला जो सेंटेंस होता है उन दोनों को जो जोड़ा जाता है वो हमेशा वेदर से जोड़ा जाता है। किससे? वेदर से, W H E T H E R, ये वाला वेदर। इज दैट क्लियर? यानी कि अगर आई डाउट, यू डाउट या शी डाउट्स, इस तरह से कुछ डाउटफुल लिखा हुआ है दैट से पहले, तो याद रखना इन दोनों सेंटेंसेस को जोड़ने का काम करता है वेदर, ना कि दैट, इसलिए आपका बी वाले पार्ट में गलती हो जाएगा। अब देखिएगा दूसरा वाला आप फाइंड करिएगा, I have a lot of problems haven't I. क्या इसमें कहीं पर कोई गलती नजर आ रही क्या? ये क्वेश्चन टैग है, देखिएगा अगर ये सिंपल है तो क्वेश्चन टैग नेगेटिव बनेगा जो दे रखा है, यहां तक तो एक दो बात सही है। अब क्या करते हैं, नेगेटिव बनाएंगे तो हैव में शॉर्ट में नॉट जोड़ा जाता है, इसे उल्टा लिख देते हैं, यानी कि हैव में जोड़ेंगे शॉर्ट में नॉट हैवंट और आई को पीछे हैवंट आई, मतलब नो एरर है, कोई भी गलती नहीं है इस पार्ट में, बिल्कुल सही बना हुआ है। आगे देखिएगा, आगे आप देखेंगे we are hearing songs from the tape recorder, यानी कि हम टेप रिकॉर्डर से सॉन्ग्स सुन रहे हैं। ये सेंटेंस जब आप देखेंगे तो क्या आपको कुछ समझ में आ रहा है क्या? देखिएगा, और इसे बेटर किया, किया जा सकता है, हियरिंग की जगह पर लिसनिंग टू लगा सकते हैं। क्या? We are listening to songs, तो हियरिंग को काटो और इस जगह पर आप लिसनिंग टू इस्तेमाल करेंगे। ऐसा मैंने क्यों बोला? देखिए हियर का मतलब होता है सुनना, और इसमें आईएनजी लगाकर इससे हियरिंग कंटिन्यूस टेंस में नहीं रखा जा सकता है। ठीक है भाई, सुनने के सेंस में कंटिन्यूस टेंस में लिसन का ही प्रयोग किया जाता है। कंटिन्यूस में I am listening में सुन रहा हूं, I am hearing नहीं। लिसनिंग के साथ प्रेपोजिशन टू का प्रयोग किया जाता है, ये एक्टिव और पैसिव दोनों में ही किया जाता है। आपको एक और चीज बता दूं, क्योंकि कंटिन्यूस टेंस है इसलिए हियरिंग के स्थान पर लिसनिंग टू का इस्तेमाल किया जाएगा। हियरिंग अलग है, जैसे ना कोर्ट में हियरिंग लगता है तो वो हेयर में आईएनजी लगा करके आप सुनने के सेंस में इसे नहीं बना सकते, लिसनिंग इस्तेमाल करना पड़ेगा सुनने के सेंस में। चौथा वाला देखिए, a holy, a holy man accepts with all the humility in the world whether God has provided him. इस सेंटेंस में कुछ भी चीज़ें लिखी हैं, कहीं पर कोई गलती नजर आ रही है क्या? देखिएगा, बताता हूं इसमें गलती है और वो बहुत छोटी सी गलती है, शायद आप ना ध्यान कर पाए। देखिए बी वाले पार्ट में आप देखिए, यहां पर लिखा है ह्यूमिलिटी। क्या लिखा है? ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी का मतलब होता है नम्रता, और आपको पता है इससे पहले दा का प्रयोग नहीं करते। क्यों सर जी? क्योंकि ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है और इसे अनकाउंटेबल भी है ये। तो ऑल के साथ यदि अनकाउंटेबल नाउन का इस्तेमाल किया जाता है तो ऑल के बाद दा का इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसलिए यहां पर दा जो है वो हट जाएगा। पूरा डाउट क्लियर आ गया समझ में, क्या गलती था इस पूरे सेंटेंस में? पांचवा क्वेश्चन है आपके लिए, the teacher asked him which English novel did he like the most. इसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, और गड़बड़ है तो वो क्या गलती है वो बताइएगा। देखिएगा, आपको ये लिखा है द टीचर आस्क्ड हिम, ये एक सेंटेंस हो गया, बीच में कंजंक्शन, कंजंक्शन लिखा हुआ है विच इंग्लिश नोबल, कौन सा नोबल, ये पूरा कंजंक्शन है। इसके बाद ये दूसरा सेंटेंस है, मतलब समझो ये इनडायरेक्ट बना हुआ है। तो आपको पता है कंजंक्शन के बाद इनडायरेक्ट में सब्जेक्ट आता है ना कि वर्ब, और ये पास्ट इंडेफिनिट है इसलिए इसका सिंपल बनेगा ही लाइक्ड, डिड हट जाएगा और लाइक में डी जुड़ जाएगा तो ही लाइक्ड हो जाएगा, इसलिए आपका सी वाले पार्ट में गलती हो जाएगा। छठवां क्वेश्चन आपके सामने है और ये आप बताइए क्या गलती है। Students must give the ear to what the teacher tells them. ये सेंटेंस लिखा हुआ है, इसमें कहीं कोई गलती नजर आ रही है क्या भैया जी? बताओ जल्दी से। जी बिल्कुल आ रही है समझ में। देखिएगा the ear E A R, the ear to के स्थान पर पता क्या आएगा, एन ईयर टू आएगा, क्योंकि एन ईयर टू एक फ्रेज होता है जिसका मतलब होता है ध्यान देना। क्या होता है? एन ईयर टू होता है, ना कि द ईयर टू। तो ये आप याद रखना, इस जगह पर क्या आएगा बताओ, द की जगह पर एन ईयर टू आ जाएगा। इसका मतलब पे अटेंशन होता है। दा, ये पूरा फ्रेजल है, इसमें तो याद ही करना पड़ता है। Students must give an ear to, मतलब स्टूडेंट्स को ध्यान से क्या है जो है ध्यान देना चाहिए, वो द टीचर टेल्स देम, जो टीचर उनको बताता है। ये वाला इसमें गलती था, थोड़ा थोड़ा अच्छा गलती था, फाइंड करने में दिक्कत आया होगा, फ्रेजल वर्ब है, पता नहीं याद हो या ना हो। Where had you been playing since we last played together, यहाँ पर रेड वाले पार्ट में आप क्या गलती फाइंड कर सकते हैं कि इसमें मैं कौन सा इंप्रूवमेंट लगा सकते हैं। इंप्रूवमेंट लगाइएगा फिर मैं आपको बताता हूँ। देखिएगा यहाँ पर क्या है कि ये हैड यू बीन प्लेइंग की जगह पर सबसे बेस्ट ऑप्शन मुझे दिख रहा है बी वाला, यानी हैव यू बीन प्लेइंग। क्या लिख रहा है, हैव यू बीन प्लेइंग। क्या आप भी इससे सहमत हैं? देखिए बताता हूँ, यहाँ पर लिखा हुआ है सिंस, क्या लिखा हुआ है बताओ, ये सिंस लिखा हुआ है ना, और सिंस में क्या होता है, ये एक रूल होता है कि यहाँ पर देखो हैव यू बीन प्लेइंग है, और जब भी कभी बीच में आपको सिंस दिखाई दे जाए तो आपको एक रूल समझ में आना चाहिए कि सिंस से पहले प्रेजेंट परफेक्ट टेंस आता है। कौन सा आता है? प्रेजेंट परफेक्ट आता है, और सिंस के बाद सिंपल जो है सिंपल पास्ट आता है, यानी पास्ट इंडेफिनिट आता है जो फॉलो कर रहा है। यानी कि सिंस से पहले प्रेजेंट परफेक्ट आएगा और सिंस के बाद पास्ट इंडेफिनिट आएगा। तो इसलिए मेरा जो है वो बी वाला पार्ट मुझे करना पड़ रहा है। आगे देखो ये आपके लिए वन वर्ड आ गया, one who possesses many talents. ऐसा व्यक्ति बहुत क्या ना बहु बहुत प्रतिभा है उसके अंदर, बहुत you know उसके अंदर टैलेंट्स हैं, तो बहुत अलग अलग प्रकार के टैलेंट हैं। कहते हैं ना बहुमुखी प्रतिभा वाला कोई व्यक्ति, उससे बोलते हैं, एक वर्ड है उसके लिए वर्सेटाइल। क्या बोलते हैं? वर्सेटाइल है, ठीक है, ये इसका आंसर है। एक है इसमें डेक्सटेरियस। डेक्सटेरियस का मतलब होता है जो दक्ष हो, कुशल हो अपने काम में, गिफ्टेड है, प्रतिभावान है, गुणी बोल सकते हैं, एक्सेप्शनल है, अपवाद है, अनोखा है, इस तरह से, ठीक है। चारों मैंने आपको बताया। थर्टी वन क्वेश्चन आपके सामने है और ये लिखा है one who derives pleasure for inflict in inflicting pain on others. इसका मतलब दूसरों को चोट पहुंचाकर और आनंद उठाने वाला है। बढ़िया यार, इसके पैर टूट गया, बहुत अच्छी बात है। ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं सैडिस्ट। क्या बोलते हैं ऐसे व्यक्ति को? सैडिस्ट, क्योंकि वो दूसरे को सैड करता है। एक इसमें रैकल्यूज, एकांतवासी, एकांत पसंद करने वाला। हेड, हेडोनिस्ट, जो सुख को प्यार करता हो, बहुत रनिंग वनिंग नहीं करना, फिजिकली मेहनत नहीं करना। मैनियक, मैनियक होता है जो शनकी होता है। आगे देखिएगा, आगे a person who rides horses in races as an occupation. बोली तो अरे वो होता ना घुड़दौड़ में जो जस्ट अपने जो उसका धंधा होता है, पैसे कमाता है उसे, उस व्यक्ति को क्या बोलते हैं जो घोड़े चलाता है, उसको जॉकी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक नीचे इसमें दे रखा है, जॉकी बोलते हैं, J O C K E Y. क्या बोलते हैं उसके? जॉकी, ठीक है, घुड़दौड़ का जो सवारी होता है। एक है इसमें एक्यूस्ट्रेन। क्या है? एक्यूस्ट्रेन का मतलब होता है घुड़सवार। हॉर्समैन भी घुड़सवारी होता है, हॉर्स रेसर भी क्या होता है? घुड़दौड़ कराने वाला, वो हॉर्स रेसर होता है।
आगे सातवां क्वेश्चन है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन ले रखा है कि in our younger years our minds are dash and soft. तो पूरा का पूरा ये जो सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं ये आपको आना चाहिए कि यहां पर क्या आ सकता है। यहां पर देखिएगा एक होता है पूरा ये जोड़ा होता है इम्प्रेस, इम्प्रेशनेबल एंड सॉफ्ट, ये आ जाएगा यहाँ पर। तो इम्प्रेशनेबल एंड सॉफ्ट यहाँ पर जो इम्प्रेशनेबल जो है वो वर्ड एकदम सही है, मीनिंग बेस्ड है। इम्प्रेसिबल का मतलब होता है जो आसानी से प्रभावित होने वाला, एक इसमें एमनेबल सहज रूप से स्वीकार करने वाला, ठीक है भैया मान लिया। फ्लेक्सिबल लचीला, और प्लाईबल, प्लाईबल भी ये क्या होता है, लचीला होता है, प्लाई लचीली होती है वही। तो इम्प्रेसिबल एंड सॉफ्ट यानी in our younger years our minds are कैसा था, इम्प्रेसिबल था और सॉफ्ट था, ठीक है, बचपन की जो जवान था हमारा। आगे क्वेश्चन लिखा है कि she does not dash her money, इसको क्या समझते हैं आप, इसमें क्या आ सकता है? तो देखो भाई यहां पर आ जाएगा she does not, यानी कि वह नहीं करती थी, she does not care for her money, वो अपने पैसे की क्या कद्र नहीं करती थी। इसलिए देखो यहाँ पर वर्ब के इस्तेमाल पे आप केयर का इस्तेमाल करेंगे, और केयर का प्रयोग जब होता है ना वर्ब की तरह किया जाता है तो आपको पता है उसके साथ में फॉर का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए यहाँ पर केयर फॉर आएगा, ठीक है, केयर फॉर आएगा। आगे देखो all clothes were soaked dash water, सारे कपड़े ने क्या कहते हैं पानी को सोख लिया था। तो यहाँ पर एक प्रेपोजिशन होता है वो होता है इन, शोक इन, क्या हो जाएगा शोक इन, तो यहाँ पर हो जाएगा शोक के साथ इन चलता है, तो ये आपको याद रखना है। अपने भाई वाटर को अपने अंदर ही तो सोखेगा, इसलिए यहाँ पर इन आ जाएगा। सारे कपड़ों ने पानी को अपने अंदर सोख लिया। You stand a good chance the match, यहाँ पर लिखा हुआ है खाली जगह में क्या आएगा बताओ, यहाँ पर आएगा you stand a good chance of winning the match. तो यहाँ पर चांस के बाद ऑफ विनिंग जो ऑप्शन है सी वाला वो एकदम सही है। देखिए क्यों है पता है, चांस के साथ ऑफ का यूज किया जाता है और ऑफ के बाद जीरंड आता है, तो इसलिए ये जो सेंटेंस है, ये जो सेंटेंस यहाँ पर लिखा हुआ है, इसलिए ये आपका सी वाला एकदम सही है। Is that clear? कोई डाउट नहीं होना चाहिए भाई, चांस के बाद ऑफ प्रीपोजिशन आता है, उसके बाद जीरंड चलता है, तो इसलिए आपका सी वाला सही है। ग्यारहवां देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ पर लिया है मैंने, और ये आप गलत मत करना। All hell dash broken loose after the bomb blast, यहाँ पर क्या आ सकता है आप भी सोचिए। यहाँ पर देखिए ये पता है आपको, ये एक प्रोवर्ब बेस्ड है, यानी all hell is broken loose, यानी कि सब्र की सभी सीमाएं टूट गई, तो all hell is broken loose, तो all hell is broken loose, इसलिए आपका जो ये डी वाला है वो एकदम सही हो जाएगा, इज आ जाएगा। ये पूरा फ्रेजल वर्ब है। आगे देखिएगा आपसे पूछा है कि unless you work hard you will not pass, जब तक तुम कठिन परिश्रम नहीं करोगे पास नहीं होगे। तो अनलेस यू वर्क हार्ड, क्या इस जगह पर कुछ कोई हम, अ, जो है, अ, चेंज कर सकते हैं? तो देखिए इसमें कोई भी चेंज नहीं किया जा सकता। ज़्यादातर जो क्वेश्चन बनता है वो जो गलतियां होती हैं, फिलहाल में इसका डी वाला आंसर होगा, कोई चेंज नहीं। अनलेस के साथ कभी-कभी वो नोट लगा देता है तो हमें वो जो है गलत हो जाता है, क्योंकि अनलेस में ऑलरेडी नोट छुपा होता है, ठीक है। ये चीज़ नो इंप्रूवमेंट होगा, इसमें कोई गलती नहीं है।
आगे देखो, the minister was removed from a key post. कोई किसी मिनिस्टर की कोई पोस्ट थी और उससे उसको हटा दिया गया, पद से विमुक्त कर दिया गया। तो इन चारों में से पद से विमुक्त को पता है क्या बोलते हैं? उसे आउस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आउस्ट बोलते हैं। एकदम फिक्स वर्ड होता है, किसी का अधिकार छीन, छीन लेना या किसी को पद से निकालने के लिए है ना, उसे जो है उस पद से हटा देना, आउस्ट कर देना। O U S T, out नहीं, आउस्ट। तो इसलिए आपका जो सी वाला पार्ट है वो एकदम सही हो जाएगा। रिमूव्ड की जगह आउस्ट होना चाहिए, क्योंकि रिमूव एक अलग चीज़ होती है, ठीक है। रिमूव वर्ड इस्तेमाल नहीं करते यदि किसी को अपने पद से हटाना हो तो। एक इसमें दे रखा है थ्रो आउट। अरे थ्रो आउट का मतलब था उठा करके फेंक देना, ऐसा तो नहीं करेंगे। एक रस्टिकेट करना, रस्टिकेट का होता है परीक्षा से किसी को निस, निस, जो है निष्कासित कर देना, तो इसलिए आपका सी वाला सही आउट कर देना। एक है audacity is the mother of invention. क्या लिखा है समझ में आया? यानी आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। तो इंग्लिश का एक प्रोवर्ब है, तो ऑडासिटी थोड़ी होता है, नेसेसिटी होती है। क्या होती है? Necessity is the mother of invention. इसलिए आपका बी वाला जो पार्ट है वो एकदम सही हो जाएगा। कुछ वर्ड हैं जो फिक्स होते हैं। ऑडासिटी का मतलब तो क्या होता है? निडर, उसे बोलते हैं निडर, निडरता बोलते हैं। पॉसिटी का मतलब होता है, पॉसिटी होते हैं किसी चीज़ का अभाव कम होता है। एक इसमें टेनासिटी, टेनासिटी का मतलब जो है एकदम दृढ़, उसे बोलते हैं टेनासिटी। चलो आगे बढ़ जाएगा। यहाँ पर चौदह वाला क्वेश्चन है और इसे गलत मत करना भाई, मैंने जानबूझ के रखा है। No sooner has she agreed to marry him than she started having terrible doubts. तो टेरिबल डाउट्स, ये चौदहवां क्वेश्चन है, क्या इसमें आप no sooner has she agreed, इसकी अग्रीड इस जगह पर क्या कोई चेंज वेंज किया जा सकता है क्या? बताओ जल्दी से। इस जगह पर सब बिल्कुल चेंज किया जाएगा, क्योंकि आप सबको पता होगा, ये पता है एक रूल होता है कि लास्ट वाले में यदि सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट चल रहा हो तो आगे वाले में पास्ट परफेक्ट चलता है, इसलिए नो सूनर के साथ में पास्ट परफेक्ट चलेगा, इसलिए आपका बी वाला जो पार्ट है वो एकदम सही हो जाएगा। बी वाला part is the right answer. अच्छा, यहाँ पर हैज की जगह पर हेड आना चाहिए क्योंकि लास्ट में देखो पास्ट इंडेफिनिट आ रहा है, ठीक है। आपने दो चीज़ें देखी होंगी फिलहाल में आपका जो ये, और वैसे भी देखो यार डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म चलती है तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। कभी कभी नो सुनर का डिड भी तो देता है ना, तो यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म देता है वो, लेकिन ये तो थर्ड फॉर्म दे रखी है इसलिए गलत हो जाएगा। फाइनली आपका आंसर हो जाएगा बी वाला हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए, उन्नीसवां बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिया है कि he should not had done it. ये तो यार बहुत सरल है, इसमें तो कोई भी गलती नहीं कर सकता बच्चा। शुड के साथ हमेशा हैव का इस्तेमाल होता है यार, ये सबको पता है। शुड के साथ हमेशा हैव का इस्तेमाल होता है। क्या होता है? हैव का इस्तेमाल होता है, इसलिए आपका नेगेटिव है तो नेगेटिव बना देंगे, तो ये हो जाएगा आपका बी वाला पार्ट हो जाएगा। Should not have, he should not have done it, इसलिए बी वाला पार्ट है क्योंकि मॉडल वर्ब है ना, इसके साथ हैव आता है तो फिर थर्ड फॉर्म आती है। नेगेटिव बनाना है तो शुड के, शुड के बाद नॉट लगाएंगे आप।
आगे देखो, अब ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट आगे, इसे करने के लिए ज़्यादा वक्त मैं नहीं दूंगा, आप बड़े मतलब बहुत जल्दी इन इस तरह के जो सवाल आते हैं उन्हें आप कर सकते हैं। तो आप भी सोचिएगा इसमें क्या-क्या जो है एग्जैक्ट आंसर होगा। यहाँ पर लिखा है David said to Anna Mona will leave for her native place tomorrow. ये सेंटेंस आप सबके सामने लिखा है, क्या इसमें बता सकते हैं कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट में से कौन सा वाला सही होगा? जल्दी से सोच के बताइएगा। बताते हैं, हम भी सोचते हैं। देखिए सर, नहीं ये मैं आपके लिए छोड़ देता हूं, ये थोड़ा सिंपल सा है, इसलिए मैं चाहूंगा कि आप इसका कमेंट में ज़रूर बताएं कि इसका क्या होगा। और चलो वैसे भी हम दिमाग लगा, देखो टुमारो लिख रहे हैं ना, तो टुमारो का टुमारो नहीं, उसे चेंज करते हैं द नेक्स्ट डे में। तो देखो यहाँ टुमारो पहले वाला गलत, अच्छा सी वाला गलत, टुमारो आ रहा है। बाकी हम बात करते हैं और बात ये करते हैं कि बिल जो होगा वो वुड में चेंज होगा, लेकिन यहां पर बिल का बिल ही दे रखा है, तो आपका ए वाला तो गलत है। और यहां पर देखिएगा यहां कोई वुड वगैरह नहीं दे रखा है, इसलिए बी वाला गलत हो गया और डी वाला एकदम सही दे रखा है। और देखो द नेक्स्ट डे लिख रहा है टुमारो का और बिल का वुड लिख रहा है, मतलब बी, डी वाला सही है। अब ठीक है, तेईसवां देखिएगा, और तेईसवां लिखा हुआ है I said to him why are you working so hard. पता है ना is R M I N G किस में जाता है बताओ, was were I N G में। तो आ, मैं ये देखता हूँ was were I N G किस में नहीं है। देखो सी वाले में was were I N G नहीं, हैड दे रखा है। यहां पर भी देखो was were I N G नहीं। चलो अब इसे ए बी वाले में बस पहचानना है, तो पहचानिएगा। मुझको ये पता है कि डब्ल्यू एच कंजंक्शन के रूप में आता है तो इसके बाद तुरंत सब्जेक्ट आता है, ना कि वर्ब, इसलिए वाला ए सही है और बी वाला जो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि बी वाले में वॉज के जो है वाई के बाद वॉज दे रखा है जो गलत है। चलो ये पेपर जो है पूरा हो चुका है, पूरा पेपर मैंने करवा दिया। और इसके बाद जो है बहुत ही कम समय में जल्दी जल्दी एक बार मैं रिवीजन करवा देता हूँ। आई डाउट, अगर डाउट वाला सेंटेंस पहले आ जाए तो दैट नहीं, वेदर कंजंक्शन चलता है, इसमें कोई गलती नहीं था। और इस वाले में आपको पता है ना, सॉन्ग आप सुनने के सेंस में तो आप लिस्ट का, लिसनिंग का इस्तेमाल करेंगे, कंटिन्यूस है तो लिसनिंग टू हो जाएगा। यहाँ पर मैंने बताया था ह्यूमिलिटी, ये एक, ये अनकाउंटेबल होता है, इसलिए इससे पहले दा का इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। यहाँ पर मैंने आपको बोला था विच इंग्लिश नोवेल, ये एक कंजंक्शन है, इसके बाद सब्जेक्ट आता है ना कि वर्ब, तो इसलिए यहाँ पर डिड हट जाएगा और लाइक में लाइक्ड हो जाएगा। यहाँ पर मैंने आपको ये बताया था द एयर टू नहीं होता, एन एयर टू होता है, पूरा फ्रेज है, याद करना था। ये मैंने बताया था सिंस से पहले जो है पास्ट, पास्ट परफेक्ट आता है, सॉरी माफ़ी चाहूँगा, प्रेजेंट परफेक्ट आता है, और सिंस के बाद जो है सिंपल सिंपल जो है क्या बोलते हो, अरे अरे वो होता है ना वर्ब की सेकंड फॉर्म, उसको सिंपल पास्ट उसे <laughs> इसलिए आपका बी वाला यहाँ पर सही हो जाएगा।
One who possesses many talent उसे वर्सेटाइल बोलते हैं, बहुमुखी प्रतिभा वाली, है ना। और क्या होता है, जो दूसरों को दुखी दुखी देखना चाहता हूँ उसे सैडेस्ट बोलते हैं। जो घोड़ घुड़सवार होता है ऑक्यूपेशन के लिए अब जो है घोड़ा चलाता है उसे जॉकी बोलते हैं, जो है डी वाला सही है। यहाँ पर मैंने आपको बताया था ये पूरा है। और हमारे बचपन में हमारा जो माइंड कैसा होता था, इम्प्रेशनेबल एंड सॉफ्ट होता था, इम्प्रेशनेबल सही है यहाँ पर। शी डज नॉट है और यहाँ पर आएगा केयर फॉर हर मनी, तो यहाँ पर केयर फॉर आ जाएगा पैसे के लिए। अच्छा जी, समझ में आ रहा नहीं आ रहा? धीरे धीरे आगे देखिएगा। ऑल क्लॉथ्स वर सोक्ड, अब जाहिर से सभी कपड़ों ने पानी को अंदर सोख लिया, इसलिए इन आ जाएगा। आगे देखो, चांस के बाद ऑफ आता है, तो ऑफ कौन सा है, सी वाले में, तो ऑफ विनिंग आ जाएगा। All hell is broken law, ये देखो पता है पूरा याद ही करना, all hell, all hell is broken आता है। आगे देखो ये पूरा नो इंप्रूवमेंट था, बिल्कुल सही है, इसमें कोई गलती नहीं था। यहाँ पर बताया था कोई व्यक्ति पद से यदि हटाया जाता है तो आउस्ट बोलते हैं उसे, तो आउस्टेड आ जाएगा। Audacity is the mother of invention नहीं होता, necessity is the mother of invention होता है। नो सूनर वाले मैंने बताया था कि यहाँ पर जो है नो सूनर वाले में क्या होता है, पहले वाला जो होता है वो पास्ट परफेक्ट में आता है, लास्ट वाला सिंपल पास्ट में आता है, इसलिए यहाँ पर हैज की जगह पर हेड होना चाहिए और हेड दे रखा है आपका बी वाले पार्ट में, ठीक है। नो सूनर के बाद में आता है हेड। आगे देखो यहाँ पर पता है शुड के बाद हेड नहीं आता, शुड के बाद हैव आता है, तो शुड के बाद हैव मतलब बी वाला सही, नेगेटिव है इसलिए शुड के बाद नॉट हैव आया है। यहाँ पर मैंने अब बता ही दिया था बिल है तो भाई बुड तो आएगा, टुमारो है तो द नेक्स्ट डे आएगा, तो इन तीनों में तो ये सब नहीं था, डी वाले में था। देखो यहाँ पर बोर्ड आ गया, द नेक्स्ट डे आ गया, बता दिया, हमने बनाया भी नहीं, हमने सिर्फ दिमाग लगा के कर दिया। Is R M I N G जाता है वॉज वर I N G में, आप सभी को पता होगा इसमें वॉज वर I N G नहीं है, ना ही इसमें है, ठीक है सर जी। और आपको पता है डब्ल्यू एच यदि बीच में आए तो वो कंजंक्शन के बाद सब्जेक्ट आता है, या तो वर्ब है इसलिए गलत हो जाएगा, ए वाला सही हो जाएगा। चलो देखो पूरा पेपर का हमने रिवीजन भी करवा दिया, इसके बाद अगला पेपर मैं बना लूंगा, कल उसका वीडियो आ जाएगा। रेगुलर पेपर आ रहे हैं आपको छः सात जो है पेपर मैं दे चुका हूँ, इन सभी को देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। बिल्कुल भी आप ये ना सोचें कि हमको तो देना ही नहीं है सर जी, ऐसे ही बना देते हैं सर, बड़ी मेहनत लगती है, स्पेशली आपके लिए मैं क्वेश्चन को सेट करता हूँ। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं आपको ये कैसा लगा। Thank you.